नमस्कार दोस्तों बी आर हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। अगर कम उम्र में ही आपके बाल सफ़ेद होने शुरू हो गए हैं या आपके चेहरे के ऊपर कम उम्र में रिंकल्स आ रहे हैं या आपके शरीर में ताकत नहीं रहती तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको एक पत्ती के ज़रिए अपने शरीर को तंदुरुस्त रखने के फ़ायदे बताऊँगी, क्योंकि हम सभी लोग स्वस्थ रहना चाहते हैं, लेकिन स्वस्थ रहने के लिए हम लोग वो नहीं करते जो हमें करना चाहिए। जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ, वो आपके लिए सही से काम करेगा, क्योंकि वो आयुर्वेदिक भी है और वो हंड्रेड परसेंट प्रूफ भी है। तो इससे आप अपने शरीर को स्वस्थ भी रख सकते हैं, अपने बालों को झड़ने से रोक भी सकते हैं, अपने चेहरे के रिंकल्स खत्म कर सकते हैं और आपके शरीर में इतनी ताकत रहेगी कि आपको लगेगा ही नहीं कि आप पचास साठ की एज में बूढ़े हो चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जो एक चीज सबसे ज्यादा काम में आती है वो है पान का पत्ता। लेकिन हम लोग पान के पत्ते का इस्तेमाल सही ढंग से नहीं करते। इंडिया में बहुत से लोग हैं जो हर रोज पान खाते हैं, लेकिन उन्हें पान सही तरह से खाना नहीं आता। और दूसरी ओर ऐसे भी लोग हैं जो पान तो घर में लाते हैं, लेकिन पूजा पाठ में ही इस्तेमाल करते हैं, उसका सेवन नहीं करते, जिसका आपको फायदा नहीं होता। तो आज की वीडियो में मैं आपको पान खाने का सही तरीका और पान खाने के फायदे बताने वाली हूँ। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आप आज के बाद पान जरूर खाओगे। दरअसल ज्यादातर लोग पान के अंदर कत्था लगाकर खाते हैं या फिर सुपारी डालकर, और इन दोनों चीजों को डालकर जब पान को खाया जाता है तो वो पान शरीर के लिए नुकसानदायक है। तो ऐसे में कत्था लगा हुआ, तंबाकू लगा हुआ पान बिल्कुल भी ना खाएं। और दूसरे लोग जो घर में पान लेकर आते हैं और उसकी पूजा करते हैं, यानी कि पूजा में इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे लोगों को भी ये चीज समझनी चाहिए कि जिन चीजों का इस्तेमाल पूजा में होता है वो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो उन चीजों का इस्तेमाल करके उन चीजों को फेंकने की जगह पर अगर आप उनका सेवन करेंगे तो वो ज्यादा फायदेमंद है। तो ऐसे में पान की पत्ती का सेवन अगर आप हर रोज करेंगे तो आप अपने बालों को स्वस्थ रख सकते हैं। पहले मैं आपको बताती हूँ कि पान की पत्ती का सेवन करना कैसे है। दरअसल पान की पत्ती दो तरह की आपको मार्केट में मिल सकती है। एक का रंग कम हरा होगा और एक का रंग थोड़ा ज्यादा हरा होगा। जिसका रंग थोड़ा ज्यादा हरा यानी कि डार्क ग्रीन है, उसी पान का इस्तेमाल आपको करना है। दूसरे पान के अंदर आपको सिर्फ चूना लगाकर खाना है। चूना आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, तो चूना लाकर थोड़ा सा पान के ऊपर लगाइए और उस पान को खाना खाने के बाद शाम को हर रोज खाइए। अगर आप ऐसा हर रोज करते हैं तो जो आपके शरीर को फायदे होंगे वो मैं आपको बताती हूँ। दरअसल पान हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये पान हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि पान के अंदर वो सब चीजें हैं जो आपके बालों को बढ़ने के लिए चाहिए। और जब आपके बाल सफेद होते हैं तो उनको काला करने में भी ये पान मदद करता है। और दूसरी ओर जब पान में चूना लगाते हैं वो चूना बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और बालों को झड़ने से रोकता है। तो ऐसे में अगर आपकी बालों से संबंधित कोई भी समस्या है तो आप पान के अंदर थोड़ा सा चूना लगाकर उसे खाना खाने के बाद हर रोज जरूर खाएं। चूने वाला पान खाने का दूसरा फायदा आपके चेहरे के रिंकल्स को खत्म करने के लिए है, क्योंकि आजकल जो भी चीजें हम खाते हैं जैसे कि बर्गर, पिज्जा, ये चीजें हमारी स्किन को जल्दी खराब करती हैं और 30 से 40 की एज में ही हमारे शरीर पर रिंकल्स आने शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में आप पान और चूने का सेवन करें, इससे आपके चेहरे के रिंकल्स खत्म हो जाएंगे और आप 50-60 साल तक देखेंगे कि आपको बुढ़ापा आया ही नहीं। इसके अलावा अगर आपके शरीर में एनर्जी की कमी रहती है तो भी आप पान का सेवन करें, क्योंकि चूने वाला पान हमारे शरीर में ताकत भरता है और सारा दिन आपके शरीर में चुस्ती फुर्ती रहती है। इतना ही नहीं, चूने वाले पान का सेवन करने से हमारा डाइजेशन सिस्टम बहुत ही मजबूत होता है। तो ऐसे में जो भी खाना हम खाते हैं वो शरीर में अच्छे से डाइजेस्ट होता है। तो दोस्तों ये है पान खाने के फायदे, जिससे आप अपने बालों को स्वस्थ रख सकते हैं, अपना मोटापा कम कर सकते हैं, चेहरे के रिंकल्स को खत्म कर सकते हैं और अपने शरीर में ताकत ला सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।